नमस्कार मित्रों, आज का पाठ है हजारी प्रसाद द्विवेदी के ललित निबंध कल्पलता का एक अंश, शिरीष का फूल। आप देख रहे हैं अपना channel CBSE Hindi with MathuraDas. आज हम पढ़ेंगे आरोह भाग दो, जो कि कक्षा बारह के लिए हिंदी आधार की पाठ्य पुस्तक है, उसके गद्यखंड का पाठ सत्रह, हजारी प्रसाद द्विवेदी, शिरीष का फूल, Shirsh ke Phool। देखते हैं लेखक का परिचय। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म सन 1907 ईस्वी को उत्तर प्रदेश बलिया जिले के एक गांव दुबे का छपरा में हुआ। इनके पिता का नाम अनमोल द्विवेदी और माता का नाम श्रीमती ज्योति कली देवी था। इनके पिता ने इन्हें संस्कृत और ज्योतिष पढ़ने के लिए प्रेरित किया। आपने काशी हिंदू विश्वविद्यालय से साहित्याचार्य और ज्योतिषाचार्य की परीक्षा उत्तीर्ण की। आगे चलकर आप शांति निकेतन में अध्यापन कार्य करने लगे और फिर हिंदी विभाग के अध्यक्ष बन गए। यहाँ तकरीबन 20 वर्ष आपने काम किया। इसके बाद सन 1950 ईस्वी में काशी हिंदू विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग के अध्यक्ष बनाए गए। आपने अन्य विश्वविद्यालय जैसे पंजाब और चंडीगढ़ में भी हिंदी विभाग के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया। आप सन उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में काशी हिंदू विश्वविद्यालय के उपकुलपति बने और अंतिम समय में उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान के कार्यकारी अध्यक्ष पद पर रहे। आपका निधन सन उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी को हो गया। रचनाएं हैं, निबंध संग्रह हैं अशोक के फूल, आलोक पर्व, कल्पलता, कुटज, विचार और वितर्क, ये अशोक के फूल हैं। उपन्यास है बाणभट्ट की आत्मकथा, अनामदास का पोथा, चारु चंद्रलेख, पुनर्नवा। आलोचनात्मक कृतियां हैं सूर साहित्य, कबीर, कालिदास की लालित्य योजना, हिंदी साहित्य की भूमिका। देखते हैं साहित्यिक योगदान। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का साहित्य भारतवर्ष के सांस्कृतिक इतिहास की रचनात्मक परिणति है। हिंदी, संस्कृत, प्राकृत, अपभ्रंश, बांग्ला आदि भाषाओं में आपने साहित्य लिखा। साहित्य के साथ साथ इतिहास, संस्कृति, धर्म, दर्शन और आधुनिक ज्ञान विज्ञान में आपकी रुचि रही। द्विवेदी जी का निबंध साहित्य इस बस इस अर्थ में बड़ा महत्वपूर्ण है कि साहित्य दर्शन तथा समाज व्यवस्था संबंधी उनकी कई मौलिक उद्भावनाएं मूलतः निबंधों में ही मिलती है। आपने अपने लेखन के द्वारा आपने निबंध विद्या को सृजनात्मक साहित्य की कोटि में लाकर खड़ा कर दिया। आपके साहित्य में शास्त्रीयता है। विचार संबंधी पांडित्य के कारण इन्हें समझना कुछ कठिन है।
आपको मिले सम्मान व पुरस्कार। आपको आलोक पर्व रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार तथा भारत भारती भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। देखते हैं पाठ का परिचय, शिरीष के फूल। प्रस्तुत ललित निबंध शिरीष के फूल लेखक के संग्रह कल्पलता से उद्धृत है। इसमें लेखक ने आंधी, तूफ़ान और गर्मी की प्रचंडता में भी स्थिर रहने वाले शिरीष के फूल की भांति व्यक्ति को भी प्रत्येक स्थिति में धैर्यवान और गतिशील रहने की प्रेरणा दी है। इसके लिए वह इतिहास पुरुष महात्मा गांधी जी का उदाहरण भी देते हैं, जिन्होंने शारीरिक बल के ऊपर आत्मबल का महत्व सिद्ध किया। लेखक आज के समाज में गांधीवादी मूल्यों के समाप्त होने पर व्यथित है। लेखक निबंध का प्रारंभ शिरीष नामक पुष्प से करता है। इसके बाद इतिहास और वर्तमान जीवन तथा सामंती भोग विलास से इसके तथ्यहीन इतिहास का वर्णन भी करता है। लेखकों द्वारा जिस प्रकार अशोक के फूल को भुला दिया गया, उसी प्रकार शिरीष के फूल को भी नजरअंदाज किया जा रहा है। इससे लेखक दुखी है। उस समय जब उन्होंने लिखा, उस समय की बात बता रहे हैं। वह सच्चे कवि के विषय में विचार करते हैं। अपने इस निबंध के माध्यम से मनुष्य को निरंतर कर्तव्यशील रहने की प्रेरणा देते हैं। वह जानते हैं कि शिरीष के पुराने और सूखे फूल नए पत्तों द्वारा किस प्रकार धक्के देकर बाहर निकाल दिए जाते हैं, किंतु यह इस समय की मांग है, उस युग के अनुसार है। इसी प्रकार साहित्य, समाज व राजनीति में लेखक लोगों द्वारा पुरानी पीढ़ी के स्थान पर नई पीढ़ी के नएपन का स्वागत देखना चाहता है लेखक। इसमें नए पुराने जो हैं उनकी जगह नई पीढ़ी के नएपन का स्वागत साहित्य में लेखक देखना चाहता है। अब प्रारंभ करते हैं पाठ, सारांश देखते हैं। प्रथम बिंदु है शिरीष की श्रेष्ठता। लेखक शिरीष के पेड़ों से घिरे स्थान पर बैठकर उसकी विशेषताओं के बारे में विचार कर रहा है। जेठ मास की तपती धूप में कनेर और अमलतास के अलावा शिरीष के फूल ही खिलते हैं, किंतु कनेर और अमलतास के फूल बहुत कम समय तक, जबकि शिरीष के फूल काफी लंबे समय तक खिले रहते हैं। लेखक का मानना है कि जो फूल कुछ दिन ही खिले उनका खिलना श्रेष्ठ नहीं। शिरीष का फूल लगभग छह माह तक खिलता रहता है। ग्रीष्म ऋतु की कठोर धूप में भी जब अन्य फूल सूख जाते हैं, तब भी यह अमर संन्यासी की भांति जीवन की अजेयता को सिद्ध करता है। वनस्पति शास्त्र के अनुसार शिरीष का फूल वायुमंडल से रस खींचता है। इसी प्रकार शिरीष के फूल के समान ही रस से भरी संत लोगों की वाणी होती है। लेखक शिरीष के फूलों की मन में आने वाले विचारों के हिलोरों से तुलना करता है।
दूसरा बिंदु है शिरीष की प्रमुख विशेषताएँ। शिरीष के वृक्ष बड़े और छायादार होते हैं। पुराने रईस अपनी वृक्ष वाटिका की चार दीवारी के पास इसे लगाते थे। वात्स्यायन द्वारा अपनी रचना कामसूत्र में बताया गया है कि झूला लगाने के लिए छायादार वृक्षों का ही प्रयोग करना चाहिए। ऐसे में मोलश्री के पेड़ के साथ साथ शिरीष के पेड़ भी उपयोगी हो जाते हैं। इनकी शाखाएँ कुछ पतली होती हैं, किंतु इतनी कमज़ोर नहीं होती कि वह किसी स्त्री का वज़न न सह सकें। और भारी भरकम लोग तो लोहे के बने पेड़ को भी तोड़ सकते हैं। अतः स्त्रियों के लिए झूला डालने के लिए शीर्ष का वृक्ष उपयोगी है। हालाँकि कालिदास ने इन, इसके फूलों को केवल भौरों के पैरों के कोमल दबाव को सहन करने की शक्ति वाला बताया है। अगला बिंदु है शिरीष और प्रसिद्ध साहित्यकार। कबीर कबीर भी शिरीष के फूल के समान मस्त चिंता रहित किंतु रस व मादक भावों से युक्त थे। इसी प्रकार कालिदास कालिदास द्वारा रचित मेघदूत काव्य रस से भरा है। लेखक मानता है, जो व्यक्ति फक्कड़ नहीं बना, वह कभी ही नहीं बन सक, बन पाया। वह कर्नाटक राज की प्रिया विज्जिका देवी के बारे में बताते हैं कि उन्होंने कहा था, ब्रह्मा, वाल्मीकि तथा व्यास यही तीन कवि हैं। व्यास रह गया इसमें। ब्रह्मा, वाल्मीकि और व्यास यही तीन कवि थे। इन्होंने क्रमशः, इन्होंने वाल्मीकि ने वेद और वाल्मीकि ने रामायण, ब्रह्मा जी ने वेद और व्यास जी ने महाभारत, इन तीनों की रचना की थी। इसके अलावा अन्य कोई कवि होने का दावा नहीं कर सकता। यह कौन कह रहे हैं? प्रिया विजिका देवी जी हैं। उन्होंने सिर्फ़ इन तीनों को ही कवि माना है। लेखक के अनुसार निंदापूर्वक तिरस्कार से कोई कवि हार नहीं मानता। वह कवियों को फक्कड़ बनने की सलाह देते हैं। उन्हें शीर्ष की मस्ती से शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए। किनको? लेखकों को। ये वह कह रहे हैं। अगला बिंदु है शिरीष रस और लेखक। कालिदास अपने विचारों की अभिव्यक्ति कर सकने में समर्थ हैं। लेखक उन्हें अपने से श्रेष्ठ मानता है क्योंकि उनकी कल्पना महान है। लेखक उनकी महानता को बताते हुए यह कहता है कि कालिदास शकुंतला की सुंदरता का वर्णन करते हुए कानों में शीर्ष का फूल लगाना भूल गए। कालिदास सौंदर्य के कवि थे। उन्होंने केवल सुंदरता को नहीं देखा, बल्कि आंतरिक सौंदर्य का भी वर्णन किया है। वे दुख या सुख में अपना भाव रस उसी प्रकार खींच लेते थे, जिस प्रकार सांसारिक विषय वासनाओं से रहित किसान ईख के, ईख माने गन्ना जो होता है, ईख के तने से उसका रस निकाल लेता है। ऐसे भावों रूपी रस को निकाल कर कालिदास महान बन गए। उन्होंने यानी कि वो चाहते तो शिरीष का फूल लगा सकते थे बाहरी सौंदर्य को दिखाने के लिए, लेकिन उन्होंने बाहरी सौंदर्य को न देख, दिखाते हुए आंतरिक सौंदर्य का वर्णन किया है। किसने किसने किया है? कालिदास जी ने। जिस कारण से लेखक कहता है कि जो कालिदास कर सकते थे वह सब मैंने भी किया, लेकिन उनकी जो कल्पना शक्ति है वह अधिक महान है, वह आंतरिक सौंदर्य को अधिक महत्व देते हैं।
ऐसे भावों रूपी रस को निकाल कर कालिदास महान बन गए, क्योंकि वह सांसारिक विषय वासनाओं से अनासक्त रहे थे। कालिदास के समान ही सुमित्रानंदन पंत को भी विषय वासनाओं से अलग माना जाता है। इसी प्रकार रविन्द्रनाथ टैगोर में भी इस प्रकार की भावना थी, यानी आंतरिक सौंदर्य को समझने की भावना। शीर्ष का वृक्ष लेखक के मन में तरंगे जगा देता है। वह सोचता है कि ऐसी तेज धूप में भी वह रस से युक्त कैसे बना रहता है। क्या उसके लिए ऋतु परिवर्तन के कोई मायने नहीं? क्या हमारे देश में मारकाट, अग्निदाह, लूटपाट आदि का जो चक्रवात बह रहा है, उसमें हम चुपचाप खड़े होकर सब देख सकते हैं? लेखक सोचता है कि शिरीष का वृक्ष है, कि वह शिरीष का वृक्ष है, वह एक अवधूत संन्यासी है। उसने वायुमंडल से इतना रस खींचा है जिसके कारण वह कोमल और कठोर है। वह जब इस शिरीष के वृक्ष को देखता है तो उसे पीड़ा होती है कि आज ऐसा संन्यासी व्यक्ति कहाँ विराजमान है, यानी ऐसा संन्यासी व्यक्ति शिरीष के समान जो कड़ी धूप में पर, विपरीत परिस्थितियों में बना रहे, वह उन्हें उसे देखने को नहीं मिलता है। तो यह था पाठ Shirsh ke Phool। अब देखते हैं क्या हमने इससे पाठ से जाना। लेखक ने शिरीष को अन्य वृक्षों से श्रेष्ठ माना है। हमें शिरीष हमें प्रत्येक परिस्थिति में दृढ़तापूर्वक लड़ने की प्रेरणा देता है। शिरीष हमें प्रत्येक परिस्थिति में एक समान रहने की सीख देता है। मतलब जो परिस्थितियां कैसी भी हो, अपना स्वभाव नहीं बदलना चाहिए। दूसरा, हर परिस्थिति को दृढ़ता के से साथ लड़ना चाहिए, हर परिस्थिति से परिस्थिति से। साहित्य में उपेक्षित शिरीष के फूलों की सुंदरता व गुणों का वर्णन लेखक द्वारा इस पाठ में देखने को मिला है। सच्चे कवि कर्म के विषय में भी लेखक ने विस्तार से विचार किया है। तो यह सब हमने इस पाठ में देखा जो कि अलग था। तो यह था पाठ शिरीष का फूल। और यह आपका channel Cbse Hindi with MathuraDas। आपको हमारे वीडियो कैसे लग रहे हैं हमें ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स अवश्य करें हमें, और हम और अच्छी तरह से इन वीडियो को बना सकें। हमारे साथ ऐसे ही बने रहें। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। नमस्कार।